अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu Grammar के अगले टॉपिक्स को पढ़ने वाले हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फॉर ऑल एग्ज़ाम, सभी एग्ज़ाम के लिए। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं, जैसे कि टेंथ क्लास वाले स्टूडेंट, वो कमेंट करके पूछते हैं कि क्या ये Urdu Grammar टेंथ क्लास में पूछेगा। ट्वेल्थ क्लास वाले अलग ही कमेंट करते हैं कि क्या ये Urdu Grammar ट्वेल्थ क्लास में पूछेगा। और जो एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, मान लीजिए डी एल एड, ठीक, तो वो कमेंट करके पूछते हैं कि क्या ये डी एल एड में पूछेगा। तो यहाँ पर मैं आप लोग का कन्फ्यूज़न क्लियर कर दूँ कि Urdu Grammar सभी एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। कोई भी बोर्ड एग्ज़ाम हो गया टेंथ ट्वेल्थ, या फिर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम, एंट्रेंस एग्ज़ाम, सभी एग्ज़ाम में Urdu Grammar से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक। और इसीलिए Urdu Grammar के सभी टॉपिक को समझना आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और इसीलिए मैं क्या कर रही हूँ, Urdu Grammar के सभी टॉपिक्स को एक एक करके कंप्लीट करा रही हूँ। इसका पहला वाला वीडियो आप लोग देख सकते हैं, जिसमें Urdu Grammar के मैं सात टॉपिक को क्लियर कराई हूँ, कंप्लीट कराई हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा बेसिक है। अगर आप लोगों का Urdu Grammar का बेसिक क्लियर नहीं है ना, तो आप लोग जाकर वो वीडियो देख सकते हैं और Urdu Grammar के बेसिक चीज़ों को समझ सकते हैं, सीख सकते हैं, ठीक है। उस वीडियो का लिंक मैं आई बटन में डाल दी हूँ, आप लोग जाकर देख सकते हैं, ठीक है। और उसका ये नेक्स्ट वीडियो है। तो हर एक टॉपिक को बहुत ही अच्छे तरीके से विस्तार से हम लोग समझेंगे, किस किस तरह से क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में इन टॉपिक से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव में पूछे जाते हैं, ये बहुत ही अच्छे तरीके से फुल्ली एक्सप्लेनेशन के साथ मैं आप लोग को बताऊंगी। तो चलिए बिना देर किए फुल्ली एनर्जी के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं। जो सबसे पहला टॉपिक पढ़ना है वह है ism Marfa। Ism Marfa kya hai, किसे कहते हैं ism Marfa। लेकिन इसको समझने से पहले आप लोग को ये मालूम रहना चाहिए कि इस्म किसे कहते हैं, जो कि मैं ठीक इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। एक बार फिर से बता दे रही हूँ, इस्म जिसको इंग्लिश में कहा जाता है नाउन और हिंदी में कहा जाता है संज्ञा। और आप लोग इंग्लिश में पढ़े भी होंगे नाउन को, noun is the name of person, place और थिंग। किसी भी व्यक्ति, जगह या फिर किसी भी चीज़ के नाम को नाउन कहते हैं और हिंदी में कहते हैं संज्ञा, और उसी को तो उर्दू में कहा जाता है इस्म। इस्म का मतलब नाम आप लोग समझिए। मेरा सिंपल सा डिफिनेशन सुनिए। आप अपनी आंखों से इस दुनिया में जो भी चीज़ें देख सकते हैं उन सभी चीज़ों का कुछ ना कुछ तो नाम होगा और उसी नाम को हम लोग कहते हैं इस्म। और इंग्लिश में नाउन और हिंदी में संज्ञा। मैं हूँ, मेरा तो कुछ नाम होगा, तो मेरे नाम को आप लोग क्या बोलेंगे, इस्म कहेंगे। ये है, ये देखिए तो इसका क्या नाम है, मार्कर नाम है, तो इस चीज़ का क्या नाम है, मार्कर, तो मार्कर हो जाएगा आप लोगों का इस्म। ये मैं जिस पर लिखी हूँ इसका क्या नाम है, बोर्ड नाम है, ठीक, तो बोर्ड हो जाएगा आप लोगों का इस्म। मतलब इस्म का मतलब समझिए नाम। अब किसी भी चीज़ का नाम, किसी भी जगह का नाम, कलकत्ता, दिल्ली, बॉम्बे, जो कुछ भी हो, किसी भी जगह का नाम या फिर किसी भी चीज़ का नाम क्या कहलाएगा, इस्म कहलाता है। इस्म का मतलब नाम, ठीक है। अब बात करते हैं कि ism Marfa किसे कहते हैं। Ism Marfa को इंग्लिश में कहा जाता है प्रॉपर नाउन और हिंदी में कहा जाता है व्यक्तिवाचक संज्ञा। समझिए कि अब ism Marfa किसे कहते हैं। Ism Marfa वह इस्म है, यानी कि वह नाम है। अब यहाँ पर इस्म का मतलब नाम समझिए।
Isme Marfa वह इस्म है, यानी कि वह नाम है जो किसी खास चीज़, शख्स या फिर जगह के नाम को ज़ाहिर करे। मतलब किसी ख़ास चीज़, किसी ख़ास चीज़ के नाम को ही हम लोग क्या बोलेंगे, ism Marfa कहेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल लेकर मैं आप लोग को समझाती हूँ। अगर मैं आप लोग को बोल दूँ कि मैं शहर जा रही हूँ, तो इससे क्या पता चल रहा है कि मैं शहर जा रही हूँ। अब शहर में कौन सा शहर जा रही है ये तो मैं आप लोग को नहीं बताई ना, शहर में सभी शहर आ सकते हैं, किसी भी शहर में मैं जा सकती हूँ, ठीक है। लेकिन अगर मैं ये बोलूँ आप लोगों से कि मैं पटना शहर जा रही हूँ, तो अब आप लोगों को एक ख़ास जगह का नाम पता चल गया, पटना शहर, यानी कि मैं कहाँ जा रही हूँ, पटना शहर जा रही हूँ। तो यहाँ पर एक ख़ास शहर का नाम ले ली मैं पटना, तो पटना शहर क्या हो जाएगा आप लोगों का, ism Marfa कहलाएगा। यानी कि कोई भी स्पेशल चीज़ का नाम ism Marfa कहलाएगा। तो देखिए यहाँ पर लिख भी दी हूँ, पटना शहर क्या हो जाएगा आप लोग का, ism Marfa. अगर मैं बोल दूँ कि मैं नदी के किनारे खड़ी हूँ, ठीक, तो नदी में तो सभी नदियाँ आ जाएंगी, मैं किसी भी नदी के किनारे खड़ी हो सकती हूँ, है ना। लेकिन अगर मैं ये बोलूँ कि मैं गंगा नदी के किनारे खड़ी हूँ, तो यहाँ पर अभी गंगा नदी एक नया स्पेशल नाम आ गया कि मैं गंगा नदी के किनारे खड़ी हूँ। अच्छा ठीक है, तो गंगा हो जाएगा आप लोग का ism Marfa, मतलब स्पेशल चीज़ के, खास चीज़ के नाम को बोलते हैं हम लोग ism Marfa. जैसे कि मैं बोल दी कि मैं यूट्यूब चैनल पर पढ़ाती हूँ, तो अब यूट्यूब चैनल में तो सभी यूट्यूब चैनल हो सकते हैं, जितना भी यूट्यूब में यूट्यूब चैनल है सभी यूट्यूब चैनल आ सकते हैं, मैं किसी भी यूट्यूब चैनल पर पढ़ा सकती हूँ। लेकिन अगर मैं स्पेशली ये बोलूँ कि मैं Gyapan academy यूट्यूब चैनल पर पढ़ाती हूँ, तो आप लोग को क्या पता चला, कोई एक यूट्यूब चैनल है ख़ास जिसका नाम है Gyapan Academy, उसी चैनल पर मैं पढ़ाती हूँ। तो Gyapan Academy एक ख़ास चीज़, एक ख़ास चीज़ के नाम को, एक ख़ास चैनल का नाम आप लोगों को बता दी Gyapan Academy. तो Gyapan Academy को आप लोग क्या बोलेंगे, ism Marfa कहेंगे। आगे बढ़ते हैं, ism Nakrah किसे कहते हैं। ism Nakrah जिसको इंग्लिश में कहा जाता है कॉमन नाउन और हिंदी में कहा जाता है जातिवाचक संज्ञा। कॉमन नाउन से समझिए ना, कॉमन नाम को, एकदम साधारण नाम को कहते हैं हम लोग कॉमन नाउन, और हिंदी में जातिवाचक संज्ञा और उर्दू में ism Nakrah, मतलब जातिवाचक संज्ञा जिससे जाति का बोध हो। Ism Nakrah वह इस्म है, वह नाम है जो किसी चीज़, शख्स या फिर जगह के आम नाम को जाहिर करे, मतलब नॉर्मल आम नाम हो, साधारण नाम को कहते हैं हम लोग ism Nakrah. जैसे कि शहर, मैं बोल दी कि मैं शहर जा रही हूँ, अब शहर में सभी शहर आ सकते हैं, एक शहर की पूरी जाति आ जा रही है, तो शहर को बोल देंगे आप लोग ism Nakrah, क्योंकि शहर में कुछ खास, मैं कोई खास शहर का नाम नहीं बता रही हूँ, सिर्फ शहर बोल दी, तो शहर को आप लोग क्या बोल देंगे, ism Nakrah बोलेंगे, ठीक है। कोई खास शहर का नाम तो मैं नहीं बताई ना, सिर्फ शहर बोल दी जिसमें सभी शहर आ सकते हैं, पूरी जाति आ सकती है, ठीक है, तो उसको बोल देंगे आप लोग ism Nakrah, मतलब ism Nakrah मतलब जातिवाचक संज्ञा हिंदी में, जिसमें पूरी जाति आ जाए, ठीक है। कॉमन नाउन मतलब साधारण नाम, ठीक है। और देखिए नदी, मैं बोल दी नदी के किनारे खड़ी हूँ, तो नदी में सभी नदियाँ आ सकती हैं, कोई एक मैं पर्टिकुलर कोई ख़ास नदी के बारे में नहीं बोल रही हूँ कि ये नदी, नदी सिर्फ बोल रही हूँ कि मैं नदी के किनारे खड़ी हूँ, तो नदी में पूरी नदी जितनी भी नदियाँ होती हैं सभी आ जाएंगी, पूरी जाति आ जाएगा, ठीक है। तो नदी क्या हो जाएगा आप लोगों का ism nakrah। मैं बोल दी कि मैं यूट्यूब चैनल पर पढ़ाती हूँ तो यूट्यूब चैनल हो जाएगा आप लोगों का ism nakrah, क्योंकि मैं एक खास यूट्यूब चैनल का नाम नहीं बताई, मैं सिर्फ इतना बोल दी कि मैं यूट्यूब चैनल पर पढ़ाती हूँ तो यूट्यूब चैनल में सभी यूट्यूब चैनल आ जाएंगे, पूरी जाति आ जाएगी यूट्यूब चैनल की, ठीक है। तो यूट्यूब चैनल क्या हो जाएगा आप लोगों का ism nakrah। मैं बोल दी मैं किताब पढ़ रही हूँ, अब किताब पढ़ रही हूँ आप लोगों को मालूम है किताब में तो सभी किताब आ जाएंगे, ठीक है। मैं कोई ख़ास किताब का नाम तो नहीं बताई ना कि मैं साइंस का किताब पढ़ रही हूँ या फिर बायोलॉजी का किताब पढ़ रही हूँ या फिर मैथ का किताब पढ़ रही हूँ, ऐसा तो नहीं बताई। मैं सिर्फ ये बोली कि मैं किताब पढ़ रही हूँ, किताब में पूरी किताब की जाति आ जाएगी, ठीक है। किताब एक साधारण नाम है, ठीक, कॉमन नेम, ठीक। तो किताब को आप लोग क्या बोल देंगे, ism nakrah बोल देंगे। कलम को बोल देंगे ism nakrah, क्योंकि मैं कोई कंपनी के कलम का नाम नहीं बताई, ठीक, सिर्फ मैं बोल दी कि कलम से लिख रही हूँ, तो कलम हो जाएगा आप लोगों का ism nakrah, ठीक। I think यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं isme sifat, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है एडजेक्टिव और हिंदी में कहा जाता है विशेषण। नाम से ही क्लियर है, विशेषण मतलब जो नाम विशेषता को बताए, क्वालिटी को बताए, उसे कहते हैं isme sifat और इंग्लिश में एडजेक्टिव। जैसे कि isme sifat वह इसमें है, वह नाम है जो किसी की अच्छी या बुरी हालत को जाहिर करे, मतलब उसकी क्वालिटी को बताए। जैसे कि नेक लड़का, लड़का कैसा है तो नेक है, लड़का का क्वालिटी कौन बता रहा है, ये ये वाला लफ्ज़ नेक, ठीक, लड़का कैसा है नेक, तो नेक आप लोगों का हो जाएगा isme sifat। उसके बाद से तेज़ घोड़ा, घोड़ा कैसा है तो तेज़ है, घोड़ा की क्वालिटी बता रहा है तेज़, तो तेज़ हो जाएगा आप लोगों का isme sifat, ठीक। तो इस तरह भैंस काली है तो भैंस कैसी है तो काली है, तो काली हो जाएगा आप लोगों का isme sifat। आगे बढ़ते हैं isme ZameerIsme ZameerIsme को इसमें ज़मीर शख्सी भी कहते हैं। और यहाँ पर देखिए ism nakrah को ना इसमें आम भी कहा जाता है, क्योंकि आम नाम को कहते हैं हम लोग ism nakrah, ठीक है। तो ism nakrah को इसमें आम भी कहा जाता है, ये याद रखिएगा। और isme ZameerIsme को ज़मीर शख्सी भी कहा जाता है, जिसको इंग्लिश में कहते हैं हम लोग प्रोनाउन और हिंदी में कहा जाता है सर्वनाम। आप लोग पढ़े होंगे, जो नाउन के बदले में इस्तेमाल किया जाए लफ्ज़ उसको कहते हैं, जो वर्ड नाउन के बदले में यूज़ हो उसे कहते हैं हम लोग प्रोनाउन। वह इस्म है, isme ZameerIsme वह इस्म है, वह नाम है जो किसी दूसरे इस्म की जगह इस्तेमाल किया जाए, मतलब किसी नाम की जगह जो लफ्ज़ यूज़ किया जाता है ना उसी को कहते हैं हम लोग isme ZameerIsme। जैसे कि मैं ये बोलूँ कि सलीम आया, सलीम खाना खाया घर पर, और सलीम थोड़ा देर खेला, फिर सलीम थोड़ा देर रेस्ट किया और उसके बाद से सलीम जो है ना वापस चला गया अपने काम पर। तो बार बार मैं ये जो सलीम का नाम ले रही हूँ ना, अगर मैं इसके जगह ये बोलूँ कि सलीम आया, वो खाना खाया, खाना खाकर थोड़ा देर खेला और वह थोड़ा देर सोया और उसके बाद से वो चला गया। तो सलीम की जगह पर मैं कौन सा लफ्ज़, कौन सा वर्ड यूज़ कर रही हूँ, वह, तो वह हो जाएगा आप लोगों का Isme Zameer, यानी कि जो नाम के बदले में, सलीम क्या है, नाम है, ठीक, सलीम के बदले में मैं क्या यूज़ कर रही हूँ, वह यूज़ कर रही हूँ, वह वर्ड यूज़ कर रही हूँ, तो वह को क्या बोल देंगे आप लोग, Isme Zameer, ठीक है। आप लोग का कुछ ना कुछ नाम होगा, तो मैं आप लोग का नाम थोड़ा ना ले रही हूँ, मैं आप लोग बोल रही हूँ, तो आप लोग हो जाएगा Isme Zameer, यानी कि नाम के बदले मैं क्या बोल रही हूँ, कौन सा लफ्ज़ बोल रही हूँ, आप लोग, तो आप लोग हो जाएगा आप लोग का Isme Zameer या फिर ज़मीर शख्सी, या फिर इंग्लिश में कहा जाता है प्रोनाउन और हिंदी में कहा जाता है सर्वनाम, ठीक है। यहाँ पर एग्जाम्पल में लिख दी हूँ, जैसे कि वह हो गया, तुम हो गए, हम हो गए, आप हो गए, ये सब क्या है, नाम के बदले यूज़ होता है ये सभी लफ्ज़, तो इन सभी लफ्ज़ को क्या बोल देंगे, Isme Zameer बोल देंगे, ठीक। आगे बढ़ते हैं, Isme Isharah, वह लफ्ज़ जो इशारा करने के लिए मुकर्रर हो। ये तो बहुत ज़्यादा आसान है, Isme Isharah डायरेक्ट नाम से ही क्लियर है कि वह नाम या फिर वह लफ्ज़ जो इशारा करे। जैसे कि मैं बोल दी कि ये यहाँ पर रख दो, ये यहाँ पर रख दो, तो मैं इशारा कर रही हूँ ना कि ये यहाँ पर रख दो, ठीक, तो ये हो जाएगा आप लोगों का Isme Isharah. वह, एक मिनट ये मिटा गया है, वह, ठीक है, वह हो जाएगा आप लोगों का Isme Isharah. मैं बोल दी कि वह लेते जाओ, वो लेते जाओ, तो, तो वह हो जाएगा आप लोगों का Isme Isharah. मतलब जो इशारा करने के लिए लफ्ज़ यूज़ किया जाता है ना, उसको कहते हैं हम लोग Isme Isharah. I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा। पहले मैं बोर्ड मिटाती हूँ, फिर मैं आप लोगों को दो टॉपिक और बचा हुआ है उसको समझा देती हूँ। तो अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो फटाफट ले लीजिए स्क्रीन शॉट। अब चलिए हम लोग आगे समझ लेते हैं। देखिए अगला टॉपिक है isme istehfam। इस्तिफ़हाम बात पूछने या फिर समझने को कहते हैं। मतलब इस isme istehfam उसे कहते हैं, उस नाम, उस इस्म को कहते हैं जिससे बात पूछना ज़ाहिर हो। जैसे कि कौन, किस, किन, क्या, मतलब कौन, कौन वहाँ पर गया था, कौन है, मतलब बात पूछा जा रहा है ना, क्वेश्चन किया जा रहा है, कौन है, मतलब पूछने को ही क्या कहते हैं, इस्तिफ़हाम। और isme istehfam मतलब वह नाम जिससे बात पूछना ज़ाहिर हो, जैसे कि कौन, वहाँ पर कौन है, तो कौन हो जाएगा आप लोगों का isme istehfam। किसके लिए तुम गए थे, तो किस हो जाएगा आप लोगों का इस्तिफ़हाम। किन, किन लोगों को तुमने बुलाया, तो किन हो जाएगा आप लोगों का Isme istehfam। क्या, तुम क्या कर रहे हो, तो क्या, क्वेश्चन पूछा जा रहा है ना, पूछा जा रहा है सवाल समझने के लिए, ठीक, तो क्या हो जाएगा आप लोगों का isme istehfam। I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है Isme Alam। अब देखिए Isme Alam किसे कहते हैं, वह इस्म जो किसी शख्स के ख़ास नाम को ज़ाहिर करे, जैसे गालिब, इब्न कासिम। मतलब आप लोग कहेंगे तो फिर ism Marfa kya hai, वो भी तो कहता है कि वह नाम जो किसी किसी ख़ास जगह, चीज़ या फिर किसी किसी भी ख़ास चीज़ के नाम को ism Marfa कहते हैं। Isme Alam और Isme Marfa में कंफ्यूज नहीं होना है। Ism Marfa किसी भी चीज़ के ख़ास नाम को, जगह का भी नाम हो सकता है, इंसान का भी नाम हो सकता है, किसी भी चीज़ के ख़ास नाम को ism Marfa, और सिर्फ किसी व्यक्ति के ख़ास नाम को, किसी भी इंसान के ख़ास नाम को बोल देंगे आप लोग Isme Alam, जैसे कि गालिब हो गया, इब्न कासिम हो गया, ठीक। I think यहाँ तक समझ में आ गया। अब हम लोग समझते हैं कि आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है। Ism Marfa में आप लोग को समझा दी कि किसी भी ख़ास व्यक्ति, किसी भी ख़ास चीज़, मतलब किसी भी ख़ास चीज़ के नाम को ism Marfa कहते हैं। तो क्वेश्चन पूछता है ऑब्जेक्टिव में कि नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा और कहेगा कि दर्ज ज़ैल में से कौन ism Marfa है, और चार ऑप्शन दिया रहेगा। आप लोग को चूज़ करना है कि चारों ऑप्शन में से ism Marfa कौन है। तो आप लोग ध्यान से देखिएगा कौन से ऑप्शन में ख़ास चीज़ का नाम दिया गया है, उसको आप लोग को टिक कर देना है। फिर ism Nakrah से उसी तरह से क्वेश्चन पूछेगा कि बताइए दर्ज ज़ैल में ism Nakrah कौन है, और चार ऑप्शन दिया रहेगा, ठीक है। तो ism Nakrah किसे कहते हैं? आम साधारण नाम को कहते हैं हम लोग ism Nakrah, ठीक। तो देख लीजिए साधारण नाम क्या है जिससे पूरी जाति का बोध हो रहा हो, तो उस ऑप्शन को टिक कर देना है। इस तरह आप लोग को ध्यान से देखना है ऑप्शन को। उस तरह अगला क्या था, isme Sifat था, तो isme Sifat जो क्वालिटी बताए, तो देख लीजिए जो विशेषता को बताता है उसी तरह से क्वेश्चन पूछेगा आप लोग के एग्जाम में ऑब्जेक्टिव में कि दर्ज ज़ैल में isme Sifat कौन है, और चार ऑप्शन दिया रहेगा। तो चार ऑप्शन में देख लीजिए कि कौन सा ऐसा लफ्ज़ है, कौन सा ऐसा नाम है जो कि क्वालिटी को बताता है। काला, गोरा, नेक, बुरा, ठीक, सफ़ेद। तो इस तरह आप लोग देख लीजिए जो क्वालिटी को बताए ना उसे कहते हैं हम लोग isme Sifat। तो देख लीजिए चार ऑप्शन में से कौन सी, कौन सा ऐसा लफ्ज़ है जो कि क्वालिटी को बता रहा है, उसको आप लोग को टिक कर देना है। उसके बाद से अगला क्या था, isme Zameer था, यानी कि प्रोनाउन जो नाम के बदले यूज़ हो, तो तुम, आप, मैं, ये सब नाम के बदले यूज़ होता है, ठीक है। तो देख लीजिए चार ऑप्शन में से कौन सा isme Zameer है, उसको टिक कर देना है। उसके बाद से क्या था, लास्ट में isme Isharah, देख लीजिए कि कौन सा ऐसा लफ्ज़ है जो इशारा के लिए मुकर्रर होता है, यानी कि इशारा के लिए यूज़ होता है वो लफ्ज़। तो चार ऑप्शन में दे दिया रहेगा, आप लोग को चेक कर लेना है कि कौन सा लफ्ज़ है ना isme Isharah है, तो टिक कर देना है। इसी तरह ऑब्जेक्टिव में इसी तरह से पूछता है। तो ये हो गया आप लोग का सात टॉपिक urdu Grammar का कंप्लीट। आई थिंक आप लोग को समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, और मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया ना तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दे अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो। और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों, अपने रिश्तेदार, जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।